Hello friends, cook with Netra में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी ने पहले चूड़ा तो बहुत बार बनाया होगा और बहुत तरीके का अलग अलग चूड़ा खाया भी होगा, लेकिन मैं आज आपके साथ एक नए रेसिपी शेयर करने वाली हूँ चूड़े की, जो कि मेरी मम्मी की रेसिपी है, जो कि आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए फ्रेंड्स, इस रेसिपी को शुरू करते हैं बनाना। तो यहाँ पर चूड़ा बनाने के लिए सबसे पहले जो हमें चाहिए होगा वो है पतले पोहे। तो यहाँ पर मैं लगभग 500 ग्राम यानी कि आधा किलो के आसपास मैंने यहाँ पर ये पतले पोहे लिए हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स मैं पूरे घर के लिए बना रही हूँ, तो यहाँ पे क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा है, आप आपके हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। और इसको हम क्या करेंगे, थोड़ा सा ऐसे रोस्ट कर लेंगे, जिससे कि जो पोहे हैं वो अच्छी तरह से थोड़े कड़क हो जाए। और यहाँ पर हमें इसे पाँच से सात मिनट तक के मीडियम फ्लेम पर इसे भून लेना है, जिससे क्या होगा, ये जो पोहे हैं वो अच्छे क्रिस्पी हो जाएंगे। और फ्रेंड्स यहाँ पर दूसरा तरीका ये भी है कि आपको इसे धूप में भी आप रख सकते हो, जिससे क्या होगा, आपको भूनने में कम समय लगेगा, यानी कि सिर्फ दो मिनट या तीन मिनट ही आपको इसमें देना होगा। तो यहाँ पर हम जो है सारे पोहे भून लेंगे। और जब हम इस पोहे को हाथ में लेकर ऐसे थोड़ा सा चूरा करते हैं तो ये बहुत आसानी से मतलब चूरा हो जाता है। तो इसका मतलब ये है कि हमारे जो पोहे हैं वो बराबर भुन चुके हैं। तो अभी हम गैस को बंद कर देंगे और अब हम एक कढ़ाई ले लेंगे और इसमें जो है हम तेल डाल देंगे। तो यहाँ पर जो है हमें तेल थोड़ा सा ज़्यादा डालना है, क्योंकि इसमें हम सारी चीज़ें तलेंगे जो भी चूड़े में हम डालेंगे। तो इसके लिए जो है तेल अच्छा गर्म होना चाहिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स तेल आप देख सकते हो अच्छा गर्म है। तो इसमें जो है ये मैं मकई के पोहे तल रही हूँ। इससे जो है चूड़े में एक अच्छा सा क्रिस्पी पना आता है। तो आप चाहो तो आप इसको भी डाल सकते हो या फिर आप इसको स्किप भी कर सकते हो। तो इसको जो है हम ऐसे तल लेंगे। तो ऐसे ही करके मैं इसे एक बाउल में निकाल ले रही हूँ। और इसमें जो ये मैं मकई के पोहे डाला है, इसका कोई ऐसा फिक्स्ड मेजरमेंट नहीं है, आपको जितना डालना है या फिर आपको जितना पसंद हो आप उतना इसमें डाल सकते हो। तो अभी मैंने इसको तल लिया है। अब हम क्या करेंगे, सिंगदाने को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये एक बड़ी कटोरी इसमें भरकर डाली है और इसको भी हम फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर फ्लेम जो है हमें मीडियम टू लो ही रखनी है और इसको हम ऐसे चलाते रहेंगे। हमें इसे तब तक फ्राई कर लेना है जब तक इसका हल्का सा कलर एकदम चेंज ना हो जाए। बहुत ज़्यादा इसको फ्राई नहीं करना है। तो अभी हम इसको निकाल देंगे। और हमें वही सेम कटोरी से मैंने यहाँ पर ये आधी कटोरी मैंने इसमें दालिया लिया है, तो ये भी हम इसमें डालकर इसको भी तल लेंगे। तो यहाँ पर इसे भी हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर ही तलना है। तो यहाँ पर दालिया का कलर भी हल्का सा चेंज हो गया है, तो अभी इसे हम निकाल लेंगे। तो इसको भी हम एक बाउल में निकाल लेते हैं।
अब हम यहाँ पर प्याज को फ्राई कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर लगभग दो बड़े प्याज लिए हैं और इसको जो है मैंने लंबा लंबा और ऐसे बारीक बारीक हिस्सों में कट कर कर इसे हम फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर जैसे मैं इसे डाल रही हूँ ना, ऐसे लच्छे जैसे, वैसे आपको इसमें डाल देना है। और इसके बाद में इसे हम एकदम जैसे गोल्डन ब्राउन होता है ना, वैसे होने तक के इसे हम फ्राई करेंगे। तो इसे होने में कम से कम हमें दो से तीन मिनट लग जाते हैं। तो बस ये हो गया है ऑलमोस्ट। तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये अच्छी तरह से इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो अब इसे हम भी निकाल लेंगे। अब यहाँ पर हम एक ग्राइंडर ले लेंगे। इसके अंदर में यहाँ पर मैंने चार से पाँच हरी मिर्च डाली है। इसके बाद में इसमें हम जो है अजवाइन डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने लगभग दो चम्मच अजवाइन ली है, तो इसे हम डाल देंगे। और इसके बाद में हम इसमें जीरा डालेंगे। तो यहाँ पर जो है मैंने जीरा भी दो चम्मच ले लिए हैं। अब हम इसमें कलमी डाल देंगे। तो यहाँ पर दो से तीन टुकड़े हम इसमें डाल देंगे और एक चम्मच जितना इसमें हम साबुत धनिया डालेंगे। अब ये होने के बाद में इसमें हम थोड़े से जो है कड़ी पत्ता ऐड कर लेंगे और इसको हम बंद कर कर अच्छी तरह से ऐसे ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पर ऐसा मिक्सचर इसका तैयार हो जाता है। तो इसे हम साइड में रख लेंगे। और उसी कढ़ाई में जो बचा हुआ तेल था उसके अंदर में हम सूखे नारियल के मैंने यहाँ पर थोड़े लंबे लंबे स्लाइसेस कट कर लिए हैं और इसको हम इसमें डालकर हल्का सा ऐसे तल लेंगे। तो यहाँ पर इसका जो कलर है थोड़ा सा ऐसे चेंज हो गया है और थोड़ा गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अब इसे हम निकाल लेंगे। अब हम इसमें एक चम्मच इतना लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे और इसको जो है हल्का सा भून लेंगे। जैसे ये भुन जाए इसके बाद में जो अभी हमने ग्राइंड करके रख लिया था ना मसाला, वो हम इसमें डाल देंगे और इसको भी हमें थोड़ा सा ऐसे भून लेना है। और इसमें अभी हम कड़ी पत्ता ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर जो है हमें फ्रेश कड़ी पत्ता इसमें डाल दिया है और इसके बाद में इसमें हम एक एक करके मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर जो है आधी चम्मच जितनी मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाल दिया है। इसके बाद में इसमें हम स्वाद के हिसाब से नमक ऐड कर लेंगे। और अब इसमें हम दो चम्मच जितनी धनिया पाउडर ऐड करेंगे और उतना ही मैंने यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। इसके बाद में इसमें हम एक चम्मच जितना गरम मसाला डालेंगे और यहाँ पर मैंने इसमें दो तेज पत्ते डाल दिए हैं और इसके बाद इन सबको हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर दोस्तों इसे हमें एक से दो मिनट तक ऐसे ही पकाएंगे जिससे कि इसके जो फ्लेवर्स है वो आपस में आराम से मिल जाए। और इसके बाद में इसमें हम आधी चम्मच जितना आमचूर पाउडर ऐड करेंगे और आधा चम्मच जितना इसमें हम काला नमक डाल देंगे। इससे इसका जो स्वाद है ना वो और भी ज़्यादा अच्छा आता है, तो आप भी इसे ज़रूर डालिए। अभी इसे हम मिक्स कर देंगे और इसके बाद में अभी हम गैस को बंद कर देंगे। अब हम पोहे के अंदर एक एक करके ये जो भी सारी फ्राइड चीज़ें थी ना जो हमने तल कर रख ली थी वो डाल देंगे। और इसके बाद में जो अभी हमने मिक्सचर बनाकर तैयार कर लिया है वो भी इसमें ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर जो है हमें सारा मिक्सचर इसमें डाल देना है। और यहाँ पर फ्रेंड्स मैं क्या कर रही हूँ, ताकि सारा फ्लेवर इसमें आए तो जो थोड़ा सा चूड़ा होता है ना पोहे का, वो मैं इसमें कढ़ाई में डालकर इसे ऐसे निकाल लेंगे हम।
और ऐसे ही करके ये सारा मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसे हम क्या करेंगे, ऐसे मिक्स करेंगे। तो जब आप इसे मिक्स करो ना तो ध्यान रखो कि ये गर्म है, तो इसे आप एक चम्मच की मदद से ऐसे मिक्स कीजिएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि अच्छी तरह से हमारा चूड़ा बनकर तैयार है और अच्छे से मिक्स भी हो गया है। तो अब इसमें हम क्या करेंगे, ये आधी चम्मच जितना इसमें हम शक्कर डालेंगे। ये हमेशा आप डालिए फ्रेंड्स, अभी आप कोई भी तरीके का चूड़ा बनाओ ना, आखिरी में हमेशा इसमें शक्कर ज़रूर डालिए, इससे इसका फ्लेवर जो है ना और ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। तो इसको हम डालकर मिक्स कर देंगे और ये हमारा चूड़ा बनकर रेडी है। तो आप ये चूड़ा ज़रूर बनाइए, इस रेसिपी से आप सभी को ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, ये मेरी गारंटी है। क्योंकि हमारे घर पे जब भी ये चूड़ा बनता है तो बहुत ज़्यादा जल्दी ये ख़त्म हो जाता है, क्योंकि ये सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे Comments में ज़रूर बताइए। और दोस्तों, ऐसी ही टेस्टी और बहुत ज़्यादा आसानी से बनने वाली रेसिपीज़ के लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करके bell button को दबाइए, जिससे क्या होगा कि जब भी मैं आपके लिए ऐसी वीडियोज़ लेकर आऊँगी तो उसकी notifications आपको मिलती रहेगी। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये चूड़े को स्टोर करना है तो आप इसको एयर टाइट कंटेनर में महीनों तक स्टोर कर कर रख सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ।